Hello students, welcome back to Organise Knowledge channel. और आज की इस वीडियो में बच्चों डिस्कस करेंगे worksheet number 16 for class 8 English के बच्चों ये वर्कशीट है जो आपके लिए 18 नवंबर 2020 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की वर्कशीट में बेटा हम पोएम ज्योग्राफी लेसन कंटिन्यू करेंगे। Now let's start. In the last worksheet you read a poem. Last worksheet में हमने ये ज्योग्राफी लेसन के जो है स्टेंजा पढ़ा and you read in that poem about the perspective of a man. एक मैन का जो है पर्सपेक्टिव हमने पढ़ा, who sees the city from above seated in a jet plane, जो कि जेट प्लेन में बैठकर और सिटी की ऑब्जर्वेशन जो है वहाँ से कर रहा है और वहाँ से देख रहा है कि क्या चीज़ जो है इन्वर्टेबल है और क्या चीज़ हैफेजर्ड मैनर में है। तो ये लास्ट स्टेंजा में हमने पढ़ा था बच्चों। अब यहाँ पर आपको बताना है नेम द मैन, उस आदमी का नाम बताना है हुज पर्सपेक्टिव वी रीड, जिसके बारे में, जिसका पॉइंट ऑफ व्यू जो है हमने पढ़ा था in the last worksheet stanza, last worksheet के स्टेंजाज में। टी एस एलियट थे, रविंद्रनाथ टैगोर थे, जुल्फिकर घोष और टेड ह्यूग्स। तो बेटा इस पोएम जो जियोग्राफी लेसन के पॉइंट हैं वो कौन है, किसने जो है इसके बारे में लिखा है, वो हैं जुल्फिकर घोष। तो इसका आंसर हो जाएगा जुल्फिकर घोष। अब हम पोएम को आगे कंटिन्यू करेंगे। Now let's read the remaining poem and see what happens when we will go much higher. अब हम देखेंगे कि पोएम में आगे क्या है और क्या होता है जब और भी प्लेन जो है वो बहुत ऊपर चला जाता है। When the jet rose 6 miles high, अब जेट जो है वो कहाँ जा चुका है, 6 माइल हाई जो है वो जा चुका था। It was clear, uh, the earth was round and that it had more sea than land. अब ये 6 माइल्स हाई से देख पा रहा है पोइट कि यहाँ से क्लियर है कि अर्थ जो है वो कैसी थी, अर्थ राउंड थी। ठीक है, अर्थ कैसी थी, अर्थ राउंड थी। एंड ये कहाँ से देख पा रहा है, 6 माइल्स हाई। माइल्स होता है बेटा एक मेजरमेंट की यूनिट है माइल्स, जो कि 1.6 किलोमीटर के इक्वल होता है। 1 mile is equal to 1.6 kilometre. Okay, so यहाँ से पोइट जो है बताता है कि इतनी ऊपर से ये बिल्कुल क्लियर था कि अर्थ जो है वो गोल थी और अर्थ के ऊपर सी का एरिया वो ज़्यादा है, यानी मोर सी, यानी पानी ही पानी दिखाई दे रहा था, लैंड कम और पानी ज़्यादा दिखाई दे रहा था। ठीक है, मोर सी देन लैंड, कि अर्थ के ऊपर पानी बहुत ज़्यादा था लैंड के comparatively. But it was difficult to understand, लेकिन ये समझना बड़ा मुश्किल था। It was difficult to understand that the man on the earth found causes to hate each other, कि आदमी को अर्थ के ऊपर एक दूसरे से नफरत करने का कारण कहाँ से मिल जाता है, ये समझ में नहीं आया पोइट को। यहाँ पर जो उनको चीज़ अनक्लियर है, That the man on the earth, समझ रहे हो बेटा कि अर्थ के ऊपर जो भी आदमी है यानी ह्यूमन बीइंग है, causes to hate each other, और उसको रीजन कहाँ से मिलता है एक दूसरे से हेट करने का, नफरत करने का? To build walls across cities, जो हम अपनी अपनी दीवारें जो, जो है बना के बैठे हैं, पोइट ये कहता है कि उसको रीज़न नहीं मिल पा रहा, यहाँ से समझना बड़ा मुश्किल है कि एक तो वो नफरत क्यों करता है, दूसरा कि अपनी अपनी सिटीज़ में दीवारें क्यों खड़ी कर रखी हैं, एंड टू किल, और एक दूसरे को मारने को तत्पर रहते हैं। तो ये जो पॉइंट है यहाँ पर, ये थिंग जो है किसको अनक्लियर है, ये पॉइंट को चीज़ अनक्लियर है, उसको जो है समझ में नहीं आ रही थी कि ऐसा क्यों है। From that height it was not clear why, तो इतनी हाइट से उसको पोइट को जो है ये चीज़ अनक्लियर है, it was not clear from that high why. तो वो यहाँ पे वो जो है ये एक रीज़न जो है पूछ रहा है कि ऐसा क्यों है। अब बेटा इसके बेस्ड कुछ क्वेश्चन है जिनको हम सॉल्व करेंगे। फर्स्ट है what was the height that the jet attained, तो जेट ने कितनी हाइट अटेंड की? 10,000 feet, 6 miles, 10,000 metre and 6 kilometre. तो बेटा सही आंसर बताइए, 6 माइल्स इसका आंसर होगा। Question number 2, what does the poet learn about the earth, earth के बारे में पोइट ने क्या जो है सीखा? What, what does the poet learn about the earth? That the earth was round, that the earth had no land, land ही नहीं है, the earth had boundaries, boundaries हैं, या the earth was entirely made of water, या पूरी तरह से अर्थ जो है पानी से बनी हुई है। ओके, यानी द अर्थ वाज राउंड। तो बेटा ये इसका ठीक आंसर रहेगा कि अर्थ जो है वो राउंड है। Question number 3, what is a threat to the logic of geography. तो जियोग्राफी जो है इसका यानी मेन थ्रेट कौन है, कौन है जो पूरी अर्थ को जो है इस तरह से उसका जो बैलेंस है वो बिगाड़ रहा है, वो कौन है जिसने जो सिटीज़ हैं उसमें वॉल्स खड़ी कर रखी हैं, ठीक है। तो ये आपको बताना है, मैन है, एनिमल है, वाटर है या लैंड है। तो बेटा मैन जो है यानी हम ही हैं जो कि एक तरह से थ्रेट हैं जियोग्राफी के अर्थ की। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, make a list of rhyming word from the above mention stanza, for example hi Y. तो बेटा आपको राइमिंग वर्ड ढूँढने हैं, जैसे हाई वाई एक ही जो है लयबद्ध जो वर्ड्स होते हैं, राइमिंग वर्ड होते हैं, तो इसमें आपको स्टेंजा में ढूँढने हैं। तो यहाँ पर आप ये आप लिख सकते हो राउंड फाउंड, ठीक है, ऊपर आप ढूंढ सकते हो बेटा राउंड फाउंड, और दूसरा है लैंड अंडरस्टैंड, दूसरा क्या हो जाएगा लैंड अंडरस्टैंड। आप यहाँ से देखिए, यहाँ से हमने लिखा है राउंड और दूसरा है हमारा फाउंड। इसी तरह लैंड अंडरस्टैंड, और भी अगर आपको कोई मिलता है तो आप वो लिख सकते हो। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, Question number 5 is state one thing that become clear and one thing that remain unclear to the poet. आपको एक चीज लिखनी है जो पोएट को क्लियर थी और दूसरी लिखनी है जो अनक्लियर थी। तो हमने ऊपर डिस्कस किया क्लियर थिंग क्या है, the earth was round in shape and it had more sea than land, ये पोएट को क्लियर है। एंड अनक्लियर थिंग क्या है बेटा, why man hate each other, to build walls across cities, this is unclear thing to poet. तो ये चीज़ जो है कि मैन एक दूसरे से नफरत क्यों करते हैं, सिटीज़ में जो वॉल्स है उनकी ज़रूरत क्या है, तो ये चीज़ जो है वहाँ से पोएट को अनक्लियर थी। तो ये थी बच्चों आपकी आज की वर्कशीट। आई होप बेटा आपको वर्कशीट क्लियर है। कोई भी प्रॉब्लम है आप कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। And thanks for watching, have a nice day.